Pollution सबसे गंभीर समस्या है। Pollution का मतलब होता है कि प्रदूषण, हिंदी में अगर कहें तो अगर आप देखें कि जो Pollution शब्द आया है, ये आया है polluere to soil. To soil मतलब होता है खराब करना, गंदा करना, और डिफाइल है, कॉन्टामिनेट। कॉन्टामिनेट का मतलब भी किसी चीज को खराब करना। जैसे मान लीजिए आपके पानी में गंदगी है तो आप कहेंगे हमारा पानी जो है वो दूषित है। तो ये दूषित करना, प्रदूषण, प्रदूषण, दूषण में दूषण, दूषित करना ही आता है। तो Pollution कैसे आता है, कैसे होता है? इसमें पोल्यूटेंट होते हैं, यानी कि ऐसा अगर साफ चीज, साफ पानी और उसके अंदर कुछ मिला दिया आपने तो गंदा पानी। तो गंदी चीज क्या क्या हो सकती है? सॉलिड फॉर्म में हो सकती है, ठोस हो सकता है, द्रव्य हो सकता है, लिक्विड, या फिर गैस, हवा के फॉर्म में हो सकती है। तो Pollution जो है ये बहुत ज्यादा, एक पहली चीज तो ये है कि ये पूरे को पूरे सराउंडिंग के आसपास को एकदम खराब कर देता है। तो केवल ह्यूमन बीइंग की की प्रॉब्लम नहीं है। अगर आप देखें कि आज रिस्पायरेटरी प्रॉब्लम, मतलब सांस लेने की दिक्कत कितनी ज्यादा हिंदुस्तान में हो गई है, और दिल्ली को तो पूरे विश्व में कहा जाता है कि भाई ये प्रदूषण का कैपिटल है, दिल्ली हमारा जो राजधानी है। तो ये सब हम तो अपने बारे में सोचते हैं, जानवरों का क्या होगा, वो भी तो सांस लेते हैं, प्लांट्स उनका क्या होगा, वो भी तो खराब हो रहे हैं। और ये सारे हमारे ह्यूमन एक्टिविटी के कारण हो रहा है। और ये डेट्रीमेंटल इफेक्ट मतलब खराब इफेक्ट दे रहा है एनवायरनमेंट में। अब Pollution देखिए ये किस किस तरीके के हैं। यहाँ पर धुआं निकल रहा है तो पूरा एनवायरनमेंट खराब कर दिया, पानी में हम गंदगी डाल रहे हैं, जमीन को हम खराब कर रहे हैं, और खूब ऊंची आवाज में चीजें चला रहे हैं तो कान हमारे खराब हो रहे हैं, जिसको हम साउंड Pollution कहते हैं। तो अलग अलग तरीके के Pollution है। एक एग्जांपल देता हूँ, फैक्ट्रीज। अब फैक्ट्री क्या है, इसको इसमें बहुत ज्यादा पानी लगता है, इलेक्ट्रिसिटी लगती है, कोई भी फैक्ट्री अगर आप देख लें तो। लेकिन साथ में ये केमिकल निकाल देती है, यानी कि जो केमिकल निकलते हैं वो कहाँ कहाँ जाते हैं, यहाँ पानी में भी जा रहा है, जमीन में भी जा रहा है, हवा में तो जा ही रहा है। एक इंडस्ट्री से क्या क्या चीजें हो रही है, तो पूरे आपके पर्यावरण एटमॉस्फेयर को यह खराब कर रहा है। water pollution आप देखिए, जो मैं आपको यहां पर दिखा रहा हूं, किस तरीके से पानी हम डाल देते हैं और उसके बाद सीरियस वो जो एक्वेटिक लाइफ है उसको कितनी बड़ी दिक्कत आ जाएगी। जो फॉसिल फ्यूल है, जैसे आपका पेट्रोलियम है, डीजल है, जब गाड़ी चलती है तो कितना ज्यादा उससे प्रदूषण होता है, धुआं निकलता है, आप खुद ही आंखों से देख सकते हैं। तो ये जो एमिशन हो रहा है, ये जो प्रदूषण है या प्रदूष दूषण की चीजें हैं, उसमें एक तो फॉसिल फ्यूल का एमिशन हो गया, पेट्रोलियम, डीजल, ये सब का। ऐसे मीथेन आती है, तो जो ये चीजें जो आती है, सबसे बड़ी चीज है कार्बन डाइऑक्साइड, ये प्रदूषण करती है। इसके अलावा मीथेन, ये होता है सी एच फोर, ऐसे नाइट्रस ऑक्साइड है, ये भी एक बहुत बड़ा पोल्यूटेंट है। तो ये सारे के सारे, चाहे आप किसी का भी नाम लें, जानवरों का नाम लें और पेड़ों का नाम लें, या आप अपनी बात कर लें, सबके लिए डेट्रीमेंटल है, सबके लिए ये खतरनाक है। पॉल्यूटेंट्स, पॉल्यूटेंट्स जो भी क्लीन चीज है, जैसे हवा है, एयर, या वाटर है, पानी, इसमें जब कुछ चीजें मिल जाती हैं और वो चीजें हार्मफुल होती हैं, कोई भी हो सकती है, वो सॉलिड हो सकता है, लिक्विड हो सकता है, गैशियस फॉर्म में हो सकता है, वो उसमें जब मिल जाती हैं और वो नुकसानदेह हो जाती हैं सभी के लिए, इंसान के लिए भी और साथ में लिविंग ऑर्गेनिज्म जितने भी हैं और प्लांट्स के लिए भी, जानवरों के लिए भी और फ्लोरा फौना के लिए भी, उसे हम पॉल्यूटेंट कहते हैं, जो कॉन्टामिनेट करती है, चीज़ों को खराब करती है। तो पॉल्यूटेंट दो तरीके के हो सकते हैं, एक पॉल्यूटेंट जो डिकम्पोज हो सकते हैं, एक पॉल्यूटेंट जो डिकम्पोज नहीं होते हैं। और इसका मतलब क्या हुआ, अगर इसको हम समझने की कोशिश करें, दैट कैन डिकम्पोज. अगर आप देखें तो कई सारी ऐसी चीजें, जैसे मान लीजिए कोई पेड़ है, पौधा है, अगर पौधा मर जाता है तो धीरे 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 आप देखेंगे कि वो सूख जाता है और वो कहीं ना कहीं मिट्टी बन जाएगा जाके। इसे हम कहते हैं डिकम्पोजिशन, यानी कि जिस चीज से बना है फाइनली वो उसी में परिवर्तित हो जाएगा। जो पॉल्यूटेंट डिकम्पोज नहीं होते हैं इसका मतलब वो पॉल्यूटेंट ऐसे रहते हैं और हमेशा इसी फॉर्म में रहेंगे। ये ऐसा कोई प्राकृतिक कोई ऐसा रिएक्शन नहीं है या तंत्र नहीं है जो इसको डिकम्पोज कर दे, जो जिस प-, जिस चीजों से बना है उसमें डिवाइड कर दे और जो हार्मफुल ना रहे। तो पॉल्यूटेंट्स यानी प्रदूषक जो टूट जाते हैं, ब्रेक डाउन हो जाते हैं उन ऑब्जेक्ट्स में, उन सब्सटेंसेस में, उन चीजों में जो हार्मलेस होती है, नुकसान नहीं पहुंचाती है नेचुरली। नेचुरली मतलब ये होता है अपने आप, चाहे उसमें मॉइस्चर हो, प्रेशर हो, टेम्परेचर हो या कोई माइक्रो ऑर्गेनिज्म यानी बैक्टीरिया उस पर काम कर रहा हो। इनको हम बायोडिग्रेडेबल पॉल्यूटेंट्स कहते हैं। जैसे वैसे पॉल्यूटेंट वेजिटेबल को तो नहीं कहेंगे, लेकिन वेजिटेबल सब्जी के बाद जो निकलता है वो तो pollution ही करता है ना, क्योंकि उसको फिर वो सड़ने लगता है। आप जो लेटरिन करते हैं, पेशाब करते हैं, वो सड़ता है, फिर उसे सीवेज वेस्ट कहते हैं। कागज हो गया, कागज तो लकड़ी से ही बनता है तो लकड़ी बन जाता है फिर फाइनली वो डिकम्पोज होके। ऐसी लकड़ी वुड है। कैटल डंग, कैटल डंग यानी जो जानवर खाता है वो भी तो हमारी तरह ही खाता है, और फाइनली जो हमारा एक्सक्रीटा निकलता है वो भी डिकम्पोज हो जाता है। देखते हैं आप कुछ दिनों, जैसे गोबर पड़ा हो, अगर गोबर पड़ा हो तो कई कुछ दिनों बाद वो अपने आप मिट्टी बन जाएगा, सॉइल बन जाएगा। ऐसे जो एग्रीकल्चर से वेस्ट निकलता है, जो भी नेचुरल चीज़ है, और ये सारी चीज़ें जो होती हैं वो पॉल्यूटेंट्स अगर हम इनको कह रहे हैं तो ये डिकम्पोज हो जाती है, यानी हमें इसमें कुछ नहीं करना पड़ता है। आपका जो भी एग्रीकल्चर वेस्ट निकल रहा है, यानी कि जो भी आप कृषि से निकल रहा है, उसको आप बस कहीं डाल दीजिए ऐसे करके और उसको ढक दीजिए या फिर उसके ऊपर को ढक्कन लगा दीजिए, अपने आप ये कुछ दिनों में डिकम्पोज हो जाएगा और वो नुकसानदेह नहीं होगा। पॉल्यूटेंट्स जो डिकम्पोज नहीं होते हैं, इसका मतलब अगर ये पॉल्यूटेंट है और वो ऐसे पार्ट्स में ब्रेक नहीं होता या कोई भी ऐसी शक्ति नहीं है जो इसको अलग-अलग पार्ट में ब्रेक कर दे और ऐसे पार्ट में ब्रेक करे जो हार्मलेस हमारे लिए ना हो, नुकसानदेह ना हो, उनको हम नॉन बायोडिग्रेडेबल, नॉन बायोडिग्रेडेबल कहते हैं। वो बड़ा खतरनाक होता है। यानी इसका मतलब ये है हजारों साल तक, सालों साल तक ये पॉल्यूटेंट रहेंगे ही रहेंगे। जैसे क्यों आपको कहा जा रहा है कि भाई प्लास्टिक मत यूज करो, क्यों कहा जा रहा है कि भाई जो कीड़े मारने की दवा है या पेड़ों को, जो खराब पेड़ है उनको मारने की दवा, दवा है, और मर्क्यूरी है, लेड है, एल्यूमिनियम है, जो एल्यूमिनियम जो बॉक्साइट से निकलता है, और ये सब चीज़ों में यूज़ हो रहा है, अपने खाने पकाने के जितने भी यूटेंसिल्स है उसमें यूज़ हो रहा है, हवाई जहाज़ों में यूज़ हो रहा है। इसी तरीके से ग्लास है, ग्लास कांच, अब कांच आप देखिए एक बार टूट जाता है तो हाथों को भी काटता है और छोटे-छोटे पार्ट बन जाते हैं। वो छोटे-छोटे पार्ट कहाँ जाते हैं आपको कुछ समझ में नहीं आता है। तो ये जो सारे मैंने बताए वो डिकम्पोज नहीं हो पाएंगे और ये बड़ा खतरनाक है कि भाई जिंद-, जिंदगी भर आपके साथ ये जमे रहेंगे और फिर इसका, इसका हम क्या करें।
तो पर्यावरण को खराब करने के लिए, प्रदूषण करने के लिए क्या क्या चीजें रिस्पॉन्सिबल है। पहली चीज तो यह है कि आपकी कार, आपकी बाइक, तो जो कार और बाइक से जो Pollution निकलता है वो हवा में जाता है। तो जितने भी आप व्हीकल्स गाड़ी देखते हैं वो कहीं ना कहीं, और सबसे ज्यादा Pollution कौन कर रहा है, आप, आप यकीन नहीं मानेंगे, हवाई जहाज करता है। यानी एयर ट्रैवल जो है वो सबसे ज्यादा एक तो कार्बन उत्सर्जन करता है, कार्बन का लेवल बढ़ाता है, और सबसे ज्यादा Pollution यही करता है। दूसरी बात, जब हम एग्रीकल्चर में यानी जब खेतीबाड़ी कर रहे हैं उसमें बहुत ज्यादा कीटनाशक और फर्टिलाइजर यूज कर रहे हैं, तो इससे क्या होता है कि जो जमीन है, आपको यहां से समझाऊं, ये soil pollution देखिए, ये जमीन है आपकी, जमीन में आप ये सब चीजें डाल देंगे तो इससे क्या होता है कि जो पीएच लेवल होता है, पीएच लेवल एक्चुअली पीएच क्या होता है, सात तक, सात से ऊपर और सात से नीचे ऐसा लेवल माना जाता है। इसमें एक अल्कलाइनिटी यानी कि जो जैसे एसिड होता है, एक एसिड होता है, एक बेस होता है। तो एसिड और बेस कई, एसिड कई जगह फायदेमंद होते हैं, बेस कई जगह फायदेमंद होते हैं, और फिर ये इनकी कुछ वैल्यू होती है। होता यह है कि जब ये फर्टिलाइजर और इंसेक्टिसाइड हम डालते हैं तो जो एक सॉइल की, एक जमीन की पीएच वैल्यू होनी चाहिए, एक नंबर है ये, तो वो गड़बड़ हो जाता है और सॉइल की पीएच वैल्यू उस लेवल की नहीं रहती जो हमें चाहिए। तो इससे क्या होता है कि जो जिस पीएच लेवल पे, यहां पर भी तो जानवर होंगे, यहां पर भी तो पेड़ होंगे, उनको भी तो जीना है जमीन में, लेकिन आपने पीएच वैल्यू खराब कर दिया तो ये बेचारे कैसे जिएंगे। अब देखिए प्लास्टिक की मैंने बात की, प्लास्टिक वेस्ट जो है सबसे खतरनाक है, चाहे आप पानी की बोतल देखें, चाहे आप थैली देखें। अब ये कब जब कहीं भी फेंकते हैं, कहीं भी लेते हैं, अब आप देखें गाय हमारी माता है, लेकिन गाय मैक्सिमम किस लिए मर रही है, वो पॉलीथीन खा जाती है, उसको क्या पता, बेचारी गाय है, है ना, इसलिए तो गाय है क्योंकि उसको कुछ नहीं पता, वो पॉलीथीन खा जाती है और पॉलीथीन खाती है, पेट में जाता है, उसके बाद मर जाती है। तो ये जो पॉलीथीन और पॉली, पॉली बैग्स हम यूज कर रहे हैं तो बहुत खतरनाक है भाई। और जो गैसेस है, जैसे मैंने आपसे कहा क्लोरोफ्लोरोकार्बन, इसके बारे में चर्चा करेंगे, और मीथेन हो गया C H four, carbon dioxide हो गया सी ओ टू, ऐसे नाइट्रो, नाइट्रस ऑक्साइड की भी मैंने बात की थी। तो ये जब हवा में जाते हैं तो आप बताइए कि जैसे आप, आपके घर के बगल में किसी ने आग लगा दी टहनियों में, तो आप घर में सांस नहीं ले सकते, इतना धुआं हो जाता है। तो ये सब जो है ये भी तो आपको इसी तरीके से अटैक करेंगी। तो कितने तरीके के Pollution हो सकते हैं, कितने तरीके के प्रदूषण हो सकते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट है इसमें, वैसे तो यहां पर लैंड वाटर air pollution दिया हुआ है, तो हम इसको soil pollution को भी जोड़ेंगे और उसकी भी बात करेंगे साथ में। तो होता क्या है ये और कैसे क्या इफेक्ट करता है, इसकी हम चर्चा कर रहे हैं। बहुत ध्यान से देखिएगा कि हम बात कर रहे हैं Types of Pollution, किस किस तरीके के प्रदूषण हो सकते हैं। तो पहली चीज इसमें क्या आती है, land pollution, जमीन का Pollution. इस land pollution को हम soil pollution ही समझ के बात करते हैं। वाटर एयर है, हम अभी noise pollution की बात नहीं कर रहे हैं, जबकि ये भी बहुत दिक्कत है। दिक्कत इसलिए ये है कि मान लीजिए आप हॉस्पिटल में एडमिट हैं और बगल में कोई जागरण कर रहा है या फिर कोई इज्तिमा चल रहा है, मंदिर है, मस्जिद है, कोई भी है या गुरुद्वारा है वहां पर, और आप हॉस्पिटल बगल में है, तो क्या ये मरीजों के लिए ठीक है? और आप अपने कान में क्या होता है, हेडफोन लगा के रखते हैं, हमेशा हेडफोन रखते हैं, बड़ी ऊंची आवाज में सुनते हैं, आगे जाके तो आपका कान खराब हो जाएंगे, और कान और आंख और ये सब के बगैर कैसे जियोगे आप?
तो ये noise pollution ये होता है, लेकिन बाकी तीनों की हम बात करेंगे। land pollution का मतलब ये होता है कि जब आप खराब चीजें, प्रदूषित चीजें या ऐसी जो जमीन को खराब करें वो आप जमीन पे डाल देते हैं या किसी तरीके से डल जाती है। water pollution ये होता है कि जब आप पानी में ऐसी चीजें डाल जा, डाल देते हैं जो पानी को, पानी किसी भी फॉर्म में हो सकता है, चाहे नदियों में हो, चाहे तालाब में हो, चाहे ओशंस में हो। ओशन मतलब हमारा जो समुद्र है, महासागर है, उनमें अगर पानी, उन पानी को खराब करने के लिए कोई वस्तु डाल दी जाती है, जैसे एक मान लीजिए कि एक शिप जा रहा है, इस शिप में लाखों टन तेल है, क्रूड ऑयल मान लीजिए, या कोई ऐसा सब्सटेंस है जो बहुत ज्वलनशील है, खराब है। अब अगर ये शिप डूब जाता है तो आप देखते हैं पूरे एरिया में ऐसे तेल तैरने लगता है। अब तेल नहीं तैरेगा तो ऑक्सीजन कैसे जाएगी, यहाँ की सारी मछलियां, सारे पेड़ सब मरने लग जाएंगे। तो इसे हम water pollution कहते हैं। अब ये तो हादसा है, लेकिन हम हादसा नहीं कर रहे हैं, हम तो खुद ही कर रहे हैं, हम तो जानबूझ के कर रहे हैं, क्योंकि हमें इकोनॉमिक डेवलपमेंट चाहिए, हम कंज्यूमर हैं, हमको अच्छी जिंदगी चाहिए। air pollution का मतलब क्या होता है, जब हवा में गैस और पार्टिकल्स, जब हवा, साफ हवा में अलग तरीके से गैसेस मिल जाती हैं जो खराब हैं और कुछ पार्टिकल मिल जाते हैं, वो बहुत माइक्रो लेवल के होते हैं, आपको दिखाई नहीं देते लेकिन उसमें होते हैं। क्या होता है pollution अगर हो जाए तो? पहले हमने समझा कि ये होता क्या है, अब हम समझ रहे हैं कि क्या होता है अगर pollution हो जाए तो। तो pollution अगर होगा तो क्या होगा साहब? सबसे पहली चीज ये है कि जमीन में अगर pollution होगा तो आपको प्रॉब्लम होगी, आपको दिक्कत होगी, डिसेंट्री हो जाएगी, मतलब लेटरिन लग जाएगी, कॉलेरा हो जाएगा, टाइफाइड हो जाएगा, तपेदिक हो जाएगी, ऐसी आपको जो ये पीलापन हो, पीली, पीला बुखार कहते हैं इसको, वो हो जाएगा। अब जब आप कोई जमीन खराब कर देंगे तो वो जमीन तो चली गई, आपके काम की नहीं रही, क्योंकि उससे पैदावार भी नहीं हो पाएगी, कुछ नहीं हो पाएगा। तो कम जमीन आपके पास रहेगी, चाहे आप जंगलों की बात करें, चाहे कोई फार्म खोलना चाहते हैं या घर बनाना चाहते हैं, वो जमीन तो उस लायक ही नहीं रही। water pollution में क्या हो, मतलब what happens because of the pollution. Water pollution का पानी में अगर pollution कर दें इस तरीके से, अगर पानी में आप पानी डाल दें, पानी में अगर वो डाल दें pollution इस तरीके से ये जो हो रहा है, उसमें क्या होगा? तो इसमें भी अगेन, अगेन आपको पानी से तो सारी डिसीज होती है, जिसको हम वाटर बॉर्न डिसीज कहते हैं। आपको डायरिया हो जाएगा, मतलब मैं जो बता रहा हूँ डिसेंट्री, लेटरिन जो होती होने लग, लगती है, जो रुकती नहीं है, जॉन्डिस है, टाइफॉइड है, ये सब हो जाएगा। अब अगर पानी गंदा कर देंगे तो जो लोग घूमने आते हैं या मछलियां जो उसमें पैदा होती हैं वो सब बंद हो जाएगा। पानी पीने के लिए कम हो जाएगा क्योंकि पानी आपने खराब कर दिया है। अच्छा, आपको बार बार कह रहा हूं मैं, आप और मैं दोनों इसमें इन्वॉल्व हैं, हम लोग सभी ये कार्यक्रम कर रहे हैं, सब सब बगैर सोचे समझे सब चीजें कर रहे हैं। air pollution की बात करूं तो आप देखिए, एयर मतलब सांस लेते हैं आप, आप देखिए कितनी भी रिस्पिरेटरी, रिस्पिरेटरी प्रॉब्लम्स हैं आज बच्चों में हो रही है, अस्थमा हो रहा है लोगों को, बच्चों को, तो ये सब क्यों हो रहा है? क्योंकि ये अस्थमा की प्रॉब्लम, कैंसर की प्रॉब्लम, अब हवा को अगर दूषित कर देंगे तो क्लाइमेट में प्रॉब्लम आ रही है। अब अप्रैल में अभी देखिए वो बर्फ गिर रही है, अप्रैल मई में कोई बर्फ गिरती है लेकिन गिर रही है, और बर्फ पानी ड्रॉट आ रहा है। आप देखें आप उत्तराखंड में किस तरीके से सब चीजें हो रही हैं, बाढ़ आ रही है, उत्तराखंड की नदियां इतनी तेज बह रही है कि उन्होंने तबाह कर दिया था पूरा का पूरा इलाका, पूरा का पूरा आपका जो चार धाम है उसमें एक धाम को तोड़ दिया था उसने। ऐसी फेमाइन हो जाते हैं, ड्रॉट हो जाता है, ये सब चीज़ें air pollution की दिक्कतें आगे चल के होती है। Why does it happen, होता क्यों है ये? जब आप land pollution देखिए, जब आप पेड़ों को काट देंगे साहब तो क्या होगा? पेड़ों को काट देंगे, आप पेस्टिसाइड फर्टिलाइजर का इतना ज़्यादा यूज़ कर रहे हैं, आप ज़मीन में खोद के मेटल निकालने की कोशिश कर रहे हैं, जो गंदा पानी है, टॉयलेट का पानी है, जितनी भी फैक्ट्री इंडस्ट्री से गंदी चीज़ें आ रही हैं वो सीधा आप डाल दे रहे हैं इसमें, कहाँ? लैंड पे डाल दे रहे हैं, सॉइल पे डाल दे रहे हैं। और यहाँ पर क्या हो रहा है, water pollution में आप पानी में गंदी चीज़ डालेंगे, अपनी जो घर की गंदगी या, या कहें कि जो फैक्ट्री की गंदगी है वो पानी में डाल रहे हैं। और एक्सीडेंटल ऑयल लीकेज जो मैंने आपको अभी समझाया था कि भाई ये बहुत बड़ा, हमेशा हम सुनते हैं कि एक शिप डूब गया, ये कुछ हो गया तो पूरा का पूरा पानी खराब हो जाता है उस एरिया का तो। और ये निकलता नहीं इतना आसानी से, क्योंकि तेल तो ऊपर तैरता रहता है, इसको कैसे निकालोगे आप, कोई चारा भी नहीं है इसका। air pollution से क्या होता है और कैसे कैसे होता है ये? पहली चीज़ तो ये है कि आप जो भी फ्यूल करेंगे, जैसे आपका फॉसिल फ्यूल हो गया, पेट्रोलियम हो गया, गैस डीजल हो गया, केरोसिन हो गया, और सबसे बड़ी बात है कि स्मोक जो ट्रैफिक से निकलता है वो आप ऐसे सूंघेंगे आपको एकदम से छींकें आ जाएंगी, एकदम से खांसी आ जाएगी। आप जब जिसे पराली जलाना कहते हैं, जब आपकी क्रॉप आपने पैदावार ले ली उसके बाद जो भी बचता है उसको आप जलाने लगते हैं, तो वो आप देखें दिल्ली के आसपास, चाहे वो पंजाब का है चाहे हरियाणा का है, वो पराली जलाते हैं, दिल्ली के लोग इसमें परेशान हो जाते हैं क्योंकि हवा उस तरफ चलती है। पेस्टिसाइड, कीटनाशक और जो भी आप फर्टिलाइजर डालते हैं वो नुकसान करता है एयर को। दूसरा यह है कि जब कंस्ट्रक्शन करते हैं तो धूल कितनी उड़ती है, कहीं भी कंस्ट्रक्शन चल रहा हो आपने देखा पूरी आपकी गाड़ी धूल से भर जाएगी। तो ये सब इसके, ये क्यों होता है ये बता रहा हूं। अब सबसे बड़ा सवाल उसमें उठता है, हम इसे रोके कैसे? रोकना भी तो जरूरी है साहब। पहली चीज तो ये है कि जितना भी वेस्ट है उसको कम से कम रखें। सबसे बड़ी चीज ये है कि आप सेग्रीगेशन करें, ये अभी आगे भी बताऊंगा मैं। सेग्रीगेट मतलब ये होता है कि जो, जो जिसे हम कहते हैं वेट वेस्ट, गीला गीला और सूखा ड्राई वेस्ट, इसको आप अलग कर दीजिए। जितने ज्यादा पेड़ लगाएंगे उतना अच्छा है। जो भी ऑर्गेनिक तरीका है जब हम फार्मिंग करते हैं तो इसमें पेस्टिसाइड्स और जो आपके इंसेक्टिसाइड है उसको कम से कम यूज करिए। बायोडिग्रेडेबल आइटम का यूज करिए, जैसे प्लास्टिक और ये सब मत यूज करिए। जो चीज़ एक बार यूज हो जाए और उसके बाद प्रकृति उसे खत्म कर दे वो ज़्यादा बेहतर है। water pollution को कैसे रोकेंगे? water pollution का को रोकने का तरीका ये है कि सबसे पहले कि आप गंदी चीज़ें पानी में मत डालिए, जो भी हार्मफुल है, चाहे केमिकल हो, चाहे मेडिसिन हो, तेल हो, वो कहीं भी आप नालियों में मत डाल दीजिए। जैसे मैंने बताया पेस्टिसाइड, पेस्टिसाइड और फर्टिलाइजर तो सभी तीनों के लिए सही है, इसका उपयोग नहीं करना है। और जब आप अपने घर से, जैसे घर से आप पानी छोड़ रहे हैं या फैक्ट्री से पानी छोड़ रहे हैं, उसका पहले ट्रीटमेंट होना चाहिए। और क्योंकि फैक्ट्री से गर्म पानी बाहर आता है तो गर्म पानी क्या करता है, पूरे के पूरे पानी के जो जिसे पारिस्थितिकी, पारिस्थितिकी तंत्र कहते हैं, इकोसिस्टम को खराब कर देता है। आप बताइए, आप 100 डिग्री पे अगर पानी डालेंगे तो यहाँ की मछलियाँ पेड़ जी पाएंगी? आपका हाथ अगर पानी में चला गया गर्म तो आप एकदम हाथ हटा लेते हैं। ये बेचारे आप तो गर्म पानी डाल रहे हैं, ये कहीं जा भी नहीं सकते, ये तो मर जाएंगे। पानी को बहुत, बहुत शिद्दत से, बहुत सोच समझ के यूज करना है, क्योंकि देखिए पानी वैसे तो रिन्यूएबल रिसोर्स है, लेकिन आप पानी अगर आपके यहाँ से वेस्ट हो गया तो दोबारा आएगा इसकी संभावना नहीं है, क्योंकि लेस देन 3% ही पूरे विश्व में पीने के लिए अवेलेबल है। और इसकी मारामारी, अगला जो युद्ध होगा पानी पे होगा, ध्यान रखिएगा।
जितने भी air pollution को कैसे रोका जाए, रिन्यूएबल रिसोर्सेज यूज करने हैं, चाहे वाटर हो या विंड हो या आपके जियोथर्मल हो, वो सब यूज करिए आप। व्हीकल्स को कम से कम यूज करिए। अगर कोई वेस्ट गर्म जला रहा है या कोई क्रॉप जला रहा है या अपनी जो पैदावार जला रहा है, उसको रोकना पड़ेगा आपको, और या आप खुद भी कर रहे हैं तो मत करिए। पेस्टिसाइड फर्टिलाइजर तो ये सबसे दिक्कत वाले हैं, इनको आप बिल्कुल यूज नहीं करना है। यदि हम जितने भी वेस्ट है जैसे उसको अलग अलग कर लें, जैसे जो वेट वेस्ट होता है जो सब्जी वगैरह से आता है, ड्राई वेस्ट होता है जैसे कोई बॉटल है कुछ है, तो इनको अलग कर लीजिए। ज़रूरी ये होगा कि आप ये देखिए कि जो नॉन बायोडिग्रेडेबल पॉल्यूटेंट्स हैं उनको आपको अलग करना पड़ेगा, क्योंकि आपको पता है कि ये तो एक बार आपने कचरे में फेंक दिया और किसी कचरे से वो कचरे के जगह पे चला गया तो ये तो कभी खत्म नहीं होगा, तो ढेर बन जाएगा। आप जब दिल्ली एंटर करते हैं, अगर देहरादून की तरफ से जाते हैं, तो आपको इतना बड़ा पहाड़ दिखेगा, ऐसे करके ऐसे दिखाता हूँ, यूं पहाड़ दिखाई देगा, बहुत बड़ा पहाड़ है ये, और उसके बाद चील घूम रही होगी और आपकी कार मैं कहूँगा इतनी बड़ी होगी और इतना बड़ा पहाड़ है, बल्कि ज़्यादा ही बड़ा होता है वो, तो आपको दिखेगा अरे यार पहाड़ है, लेकिन लोग बताएंगे आपको ये कचरा है। तो ये ऐसा हो रहा है हमारे, मतलब वी कैन सी इट. तो जो वेजिटेबल से वेस्ट निकलता है उसको आप ज़मीन के अंदर गाड़ दीजिए, उसके बाद वो क्या करेगा, एक तो ज़मीन के आपके फर्टाइल कर देगा, न्यूट्रिएंट डाल देगा उसमें, और आपके पास कम ऐसा वेस्ट होगा जो आप फेंक पाएंगे, आपके पास कम वेस्ट होगा। और सबसे बड़ी बात है कि जिस आप अपने चीज़ों को जितने भी हार्मफुल वेस्ट है उसको अलग करिए, क्योंकि आप नहीं करेंगे तो कौन करेगा। अब हमारे पास कितने लोगों की कमी है, जो कचरा उठाता कितने कम लोग हैं, तो आप खुद करके अगर दे दीजिए तो ज़्यादा बेहतर रहेगा।